जब भी हमें अपने घर में kitchen बनानी होती है, तो हम एक series of decisions लेते हैं, जैसे core material क्या हो, company क्या हो, basket किस तरह की हो, shape क्या हो, color क्या हो, इस तरह के बहुत सारे decisions हमें लेने होते हैं, लेकिन इन सारे फैसलो में, एक decision जो हमारे kitchen की look को, हमारे पैसे को, और overall aesthetic को सबसे जाधा impact करता है, वो होता है हमारे kitchen में finish किस तरह की use हो, जैसे जो हम kitchen बना रहे हैं, क्या उसके उपर laminate लगना चाहिए, acrylic लगना चाहिए, PU या deco paint होना चाहिए, hardwood या vineyard पर polish होनी चाहिए, membrane होना चाहिए, like and glass होना चाहिए, और या इस तरह के और जो options होते हैं, इन से क्या हो, जो हम CEO 91 Homes Company का, जो एक interior design और art track firm है, तो अगर आप अपना घर भी interior design करवाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमारी team से correct कर सकते हैं, करना कुछ नहीं है, नीचे description में जाने एक link दे रहे हैं, जो whatsapp का link है, क्लिक करने, आप सीधे हमारी team से जुड़ जाएंगे, और हमारी team आपक जीज में क्या ध्यान रखना चाहिए, यानि लैमिनेट लगा रहे है, क्रिल के लगा रहे हो, तो क्या चीजों का ध्यान रखना चाहिए, ताकि वो finish अच्छे से बन सके, और हर किसी में सबसे अच्छी brands कौन सी होगी, तो यह होगे पहला हिस्सा, second decision में मैं आपको बताऊं है, वो है लैमिनेट, जो आज भी भारते घरों में सबसे पहली choice बनी हुई है, पसंद के मामले में, आज भी 80% जगों पर मैं देखता हूँ, लैमिनेट में आपको brands बहुत सारी मिल जाएंगी, आपको color combination बहुत सारी मिल जाएंगे, pattern बहुत सारी मिल जाएंगे, अब तो 3 थिकनेस भी कई तरी के मिल जाएंगे, 0.6, 0.8, 1, 1.25, 1.52 तो आपको थिकनेस भी बहुत सारी मिल जाती है, तो एक तरह से कह सकते है, इस मामले में थोड़ा शर्माजी का बेटे हैं, यानि हर चीज में अच्छे, लेकिन विधिकाविदान है, कि जिस चीज के फायदे नहीं मिल पाएंगी, लेकिन फिर भी जो बाकी ऑप्शन से लेकर्ड ग्लास हो गया, उनकी मुकाबले इसमें रिफ्लेक्टिवनेस कम रहती है, तो अगर आपको एक हाइली रिफ्लेक्टिव किचन चाहिए, तो अनफॉटनेटली लेक्टिवनेस आपको प्रवाइड नही होगी, इसके लाब हमें ध्यान रखना होगा, कि जब हम इसको बनवाएं, तो इसमें क्या खर्चा आएगा, लेमिनेट में अगर आप जाते हैं, और उसमें आप एक किचन बनवा रहे हैं, तो अवरॉल जो किचन है, वो आपको लगबग 1400-1500 रुपी स्क्वेर फिट आरा अगर आप डिसाइड करते हैं, कि मुझे लेमिनेट के साथ जाना है, तो एक चीज़ा जिसका आपको बहुत ध्यान रखना चाहिए हो है, कि भार की तरफ जब भी आप लेमिनेट यूज़ करें, तो उसकी थिकनेस कम से कम 1 mm के जरूर रखें, उससे अगर आप कम रखेंग किचन में यूज़ नहीं करने है, क्योंकि इनके अंदर जो चिकनाट है, जो ओलीनेस हो जाद लगती है, तो आपको बार पर इनको साफ करना पड़ता है, इस वज़े से मैं हमेशा रिकमेंट करता हूँ, कि डिजाइन आप कोई भी चूज कर लीज़े, लेकिन के अंदर हम इसमें जो परसनली मेरी फेवरेट ब्रैंड्स है, इन कंपनीज का मैं सबसे ज़्यादा यूज करता हूँ, तो मेरा भरोसा ही बना हुआ है, और डिजाइन इस बहुत अच्छे मिल जाते हैं, तो आप भी चाहें, तो इन कंपनीज के साथ जा सकते हैं, तो ये तो बात है, और इसका trend market में बहुत जादा बढ़ रहा है, इसका trend बढ़ने की जो सबसे पहली वज़ा है, वो ये, कि इसमें जो एक glossiness है, वो बहुत जाद होती है, लेकिन हाँ, वो ले तो सकते हैं, लेकिन फिर भी acrylic के मुकाबली उसमें जो glossiness है कम रहती है, तो अगर आपको एक highly gloss यानि आपको एक highly reflective type की kitchen चाहिए, जो देखनें बहुत जादा premium दिखे, तो आपको acrylic के साथ जाना चाहिए, इसकी बाकी फायदा ये भी है, कि ये strong काफी होती है, आपको इसमें thickness अच्छी कासी मिल जाती है, और इसको clean करना भी आसान होता है, हाँ I know इसमें कई बर जो oil kit दागया, fingerprint के हो लग सकते हैं, दिख सकते हैं, लेकिन वो clean भी उतनी असानी से हो जाते हैं, उसमें भी आपको कोई दिक्कत नहीं आती है, इसमें भी आपको thickness बहुत सारी मिल जाएंगी, 1 mm, 1.5 mm, 2 mm, सवा, 2, 3, इस तरह से ऊपर चलते हैं, कई सारी thickness में आपको मिल जाती ह लेकिन अगर आप decide करते हैं, कि आपको इस तरही kitchen के साथ जाना है, तो मैं recommend करूँगा, कि आप 1 mm के acrylic को तो बिलकुल avoid कर दिये, क्योंकि उसमें वो वाली finishing नहीं आपाती, आप कम से कम 2 mm के acrylic तो लगवाईए, हाँ थोड़े expensive पड़ेगी, वहां मैं agree करता हूँ, लेकिन कम से कम long term तक चलेगी, और जो finishing या जो premium नहीं के आपको उमीद है, वो आपको मिल पाएगी, लेकिन कुछ एक बुराईएं भी acrylic के जो आपके सामने रखना ज़रूरी है, सबसे पहले बुराई तो यह है कि laminate के मुकाबले यह लगबग 400 से 500 रुपया, या नि 400 तो 500 रुपी कि reflectiveness काफी जाद होती है, तो अगर कहीं भी fingerprint लग जाए, कोई दाग दौबा लग जाए, वो दिखने लग जाता है, हाँ इसको साफ करने ज़रूर आसान होता है, लेकिन हाँ maintenance वोड़ी बढ़ाता है, क्योंकि बार बार आपको इस पर कपड़ा मारना पड़ता है, तीसरी और सबसे जादा major बुराई मेरे हिसाब से acrylic में यह है, कि इसमें जो color options है, बहुत जादा limited आते हैं, कुछ एक color है, उनमें कोई texture, pattern, drawing, कुछ नहीं हो सकता, वो सिर्फ उसे plain colors होते हैं, और वो भी बहुत limited होते हैं, for example, अगर आप किसी भी wooden shop पे जाए, किसी laminate shop पर जाए, laminate के आप बात करेंगे, तो वो आपको इतनी मोटी booklet पकड़ा देगे, भई आप चूस कर लो, लेकिन जहाँ acrylic के बात करेंगे, तो यह शायद 2 या 3 पन्ने होंगे, जिनके अंदर आपको acrylic दिखा दी जाएंगे, क्योंकि इसमें जो color options है, बहुत limited है, तो अगर आपको colors explore क बनवाकर, एक modular setup से बनवाएं, क्योंकि जब acrylic को paste करना होते है, किसी भी wooden surface के उपर, तो उसमें heat and pressure बराबर चाही होता है, जो machine अच्छे से दे पाती है, इंसान ही आती है, आप carpenter के हाथ उतने अच्छे से paste नहीं कर पाएंगे, वो कर तो देंगे, तेकिन जिस level के finishing के हमें उमीद होती है acrylic से, वो एक carpenter प्रवाइड नहीं कर सकता है, इसलिए मेरी recommendation है कि आप एक modular वाले से ये करवाएं, घर पे carpenter से acrylic sheet paste ना करवाएं, टॉप brands जो मैं इसमें recommend कर रहे हूँ हो, वो है, Europathy, Eurolight, Luxe और Rehau, ये चार brand है जिनका मैं सब से लादा use करता हूँ, तो आप बीचा है तो इसमें options explore कर सकते हैं, तो ये बात होगी acrylic की, तो अभी तरह हमने laminate cover कर लिया, acrylic कर लिया, अब चलते हैं PU paint पर, एक बार अपने screen पर सारी kitchens देखिए, इनमें 80's आपको common देखेगी, इनके जो shutter के design है वो देखिए, सब में molding है, plus minus है, यानि किसी का भी shutter plain नहीं है, उनके उपर किसी तरह के design हो रखी है, अगर आपको इस तरह का look चाहिए, तो PU paint उसके उपर सबसे अच्छा option बन जाता है, क्योंकि वो acrylic के laminate में achieve नहीं किया जा सकता, वहाँ को plain finish मिलती है, लेकिन इस तरह का design अगर चाहिए, तो आपको फिर paint के साथ जाना PU एक high-end paint है, जो spray के दवारा आपकी shutters पर किया जाता है, और बहुती glossiness वाला हो, या बहुत matte finish में हो, आपको दोनों finish में मिल जाएगा, लेकिन बहुती steamless look आपको मिलती है, तो आपको अगर अपने shutters में कोई design करवाने, कुछ molding बगर लेने हैं आपको इस तरह का look लेकिन दूसरी तरफ इसका जो सबसे बड़ा नुकसान है वो ये, कि इसकी जो life है, laminate या acrylic को मकाबले कम होती है, लगवा 5-7 साल बाद आपको इसको एक बार repeat करवाने ने चाहिए, या तो ये अपनी जो shine ऐसे वो loose कर देता है, या फिर कहीं ना कहीं से wear tear हो जाता है, इस जो durability है, वो acrylic के laminate के मुकाबले कम रहती है, या इसमें scratches आने के जो chance से वो जाद रहते हैं, तो अगर आप इसको कहीं भी करवाते हैं, तो make sure आपके made हो जो इसको maintain कर से के लगाता है, और थोड़ा पैसा भी हो, क्योंकि एक time प्राद इसकी servicing में पैसा लगता है, तो ऐसे में इसको scratch से थोड़ा बचाना रहता है, इस वज़े से durability के मुकाबले में ये laminate और acrylic मुकाबले थोड़ा कम हो जाता है, तो अगर आप decide करते हैं इस तरी kitchen के साथ जाना, तो सबसे पहली चीज़ आपकी पैसे जादा खर्च होंगे, जहाँ laminate वाली आपको लगवा 1500 तो ये आपको 2400 यानि 2400-2500 इसका round पढ़ सकती है, यानि ये उन दोनों से थोड़े महंगी होती है, दूसरी चीज़ ये भी ध्यान रहे कि अगर आप PU फिनिश वाली kitchen लेना चाहते हैं, तो आप इसको factory बरनवाए, ना कि घर पर घर पर उस level की finishing नहीं आपाते हैं, कि उत में से कोई भी यूस कर सकते हैं, अभी तक जो हमने finishes cover करी, यानि laminate, acrylic and PU paint, इनके साथ हमने 98% भारते घरों cover कर दिया है, लेकिन 2% ऐसे घर बसते हैं, जो थोड़ा unique कुछ करना चाहते हैं, उनके लिए मैं अगले options बताता हूँ, इन unique finishes में, जो सबसे पहले finish आती है, वो आ पाकियों में लगता है, बिसलिए sheet होती है, तो उसी को band कर दिया जाता है, तो आपके जो edge है और आपको shutter जो face है, वो बिल्कुँ seamless look में आ जाता है, इस membrane finish को use करके plain shutter हो, या कोई shutter जिसके उपर कोई molding हो, आप दोनों का use कर सकते हैं, क्योंकि ये finish दोनों के उपर अराम से apply हो जाती है, इसके जान तक expense की बात करी जाए, तो ये आपको acrylic से थोड़ी से सस्ती पढ़ती है, लगबाग 1800 रुपी स्क्वेर फिट के आसपास, इसमें आप costing आपको आती है, यानि laminate से उपर है, लेकिन acrylic से नीचे रहेगी, इस तरह की finish uncommon इसलिए है, क्योंकि एक तो इस इसकी जो factory से बहुत कम है इंडिया में, प्लस इसमें कोई major benefit आपको नहीं मिल रहा है, कि आप इसके तरफ जाए, इस से अचाप acrylic में जाए, laminate में जाए, PU में जाए, उसमें आप जा सकते हैं, लेकिन इसमें कोई major benefit नहीं है, सिवा एक के, कि इसमें edge bending tape का use ना होकर, सीध आपके हो गई, लेकिन market में आप इस तरीक option भी available है, जिसमें सीधे सीधे लकडी के shutters बनते हैं, और उनके उपर polish कर दिया जाता है, ये काफी जादा expensive पढ़ते हैं, लेकिन जो look निकल कर आती है, वो काफी जादा premium निकल कर आती है, तो अगर पैसे कोई दिक्कत नहीं है, और आप एक premium look लेना चाहते हैं, और एक natural finish लेना चाहते हैं अपने kitchen में, तो आप hardwood के साथ जा सकते हैं, ये आपको cost करेगा लगबग somewhere around 32 to 3500 रुपी square feet, ये starting है, now depending on की आप wood क्या यूज़ करते हैं, ये और उपर भी जा सकता है, इसका एक सस्ता alternative ये भी है, कि आप प्ला प्लस अब ये थोड़ा सा old look में consider होने लग गई है, पहले जब kitchen में polish कर दी जाती हैं, अब उस तरीका trend नहीं है, अब sheets का ज़्यादर trend है, यानि acrylic हो गया, laminate हो गया, paint हो गया, इस तरीके ज़्यादर चीज़ करवाई जाती है, ये polish वाली चीज़ है, थोड़ी से old fashion हो ग glossiness निकल कर आती है, वो unparallel है, वो उसको कोई match नहीं कर सकता है, क्योंकि एक तरसे आपने जो glass है, वो अपने shadow के उपर लगा दिया, तो आप समझ सकते हैं कि इसकी जो touch and feel है, प्लस इसकी जो look है, वो कितनी ज़ादा अच्छी आती होगी, in fact, कई cases में इसकी जो premiumness है, इसक आपको चाहता हूँ कि आप ना करें, सबसे पहली जो चीज आपको नहीं करने होगी है, कि आपको कभी भी local brand के fittings, जो soft clothes ना हो, वो नहीं लेने है, क्योंकि letter cut glass का अपना एक weight होता है, जैसे ये shutter group पर लगता है, उनका weight और जादा बढ़ जाता है, ऐसे में जो normal hinges हैं, वो weight नहीं सबाल सकते हैं, तो आपको soft clothes लेने होंगे, अच्छी company के लेने होंगे, ये finish इंडिया में uncommon इसलिए, क्योंकि एक तो expensive बहुत जादा लगती है, क्योंकि ये starting में लगब 3,000 रुपे per square fit से start हो सकते है, और उपर जाता है, तो बाकियों के मुकाबले काफी जादा expensive है, प्लस आपकी kitchen के overall cost ही बढ़ जाती है, क्योंकि fitting बहुत अच्छी चाहिए, आपके board बहुत अच्छी चाहिए, बहुत मस्बूत चाहिए, जो इन lacquered glass का weight संभाल सके हैं, इसके लाव I call and common finish हो जो अभी मुझे याद आई, जिसको कहते है, UV finish shutter, UV finish बैसे कुछ नहीं होते है, shutters के उपर paint किया जाते है, उसके उपर UV के एक protection layer चड़ा दी जाती है, और वो बन जाते है UV paint finish, हाला कि इसमें बहुत जाता major brand fit नहीं मिलता, प्लस इसके durability में भी issue रहते हैं, और कुछ टाइम बाद वो जो layer है वो भी खराब होने लगती है, इस वज़े से इंडिया में यह और आप option, यानि color option, design option बहुत सारे चाते हैं, तो laminate is the answer, वो आपके लिए सबसे अचा रहेगा, आपको उसके साथ जाना चाहिए, लेकिन अगर आप थोड़ा सा पैसे जादा खर्च कर सकते हैं, लेकिन एक highly premium kitchen बनवाना चाते हैं, तो सबसे अच्छा मेरे साब से रहेग premium kitchen जिसकी glossiness, top notch, उसको कोई beat ना कर सके, तो laggard glass is the answer, उसकी premiumness या उसकी glossiness को और कोई material beat करी नहीं सकता, और अगर आपको चाहिए इस तरह के classy look, एक traditional look, जिसमें polish के feel आए, तो आप hardwood या vineyard में जा सकते हैं, वही look इस तरह की चीज़े आपको provide कर सकता है, इसके लाबा जो finish मैंने really recommend नहीं करता है, तो इसलिए मैंने उसको list का part भी नहीं बनाया, ये वो चीज़ें जो आप decide कर सकते हैं, और इसी के साथ इस वीडियो का अंत होता है, मुझे उमीद है कि आज की इस वीडियो में आपको सारा जो ग्यान मैंने दिया, वो समझ आया होगा, प्लस अच् confusion है जो आपके mind में छूट गई, तो please अपना comment में question ज़रूर पूछेएगा, पूछने इस पैसले हैं खीचे केगा बिल्कूर मत, क्योंकि आपका एक question, कहीं हजार लोग question हो सकता है, आपके पूछने के वज़े से और मेरे बताने के वज़े से उन सब का doubt clear हो सकता है, तो please comment comment में अपना question ज़रूर पूछेएगा, इसके अलावा अगर आप अपने घर के internet design करवाना चाहते हैं, तो उसमें हम आपकी पूरी-पूरी साहता कर सकते हैं, नीचे description में जाएए, एक link मिलेगा, WhatsApp का link है, प्लिक करिए, आप सीधे हमारी team से जुड जाएंगे, और हमारी team आ इतना ही, अब मिलूँगा मैं आपसे अगली वीडियो में एक अच्छे नए topic के साथ, जहां मैं आपको दूँगा बहुत सारी जानकारी, बड़े ही कम शब्दों में, बड़े ही simple शब्दों में, और तब तक के लिए, good bye!